हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो आज हम बनाएँगे आमचूर का पाउडर। आप लोगों ने हमेशा बाज़ार से ही ख़रीदा होगा आमचूर का पाउडर, लेकिन आज हम आपको बनाना सिखाएँगे आमचूर का पाउडर। और इसको बनाने के लिए मैंने कच्चे आम दो से ढाई किलो ले लिया है और इसको मैंने छीलर की सहायता से हल्का हल्का छील लिया है। छीलने के बाद में इसको मैं, मैं छोटे छोटे पीस में काट लूँगा। हो सके तो जितना छोटा पीस काट सकें उतना काट लीजिए। इससे हमें फ़ायदा ये हुआ कि ये हमारे जल्दी सूख जाएँगे और मिक्सी में आसानी से ये पिस जाएँगे। तो यहाँ मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है। आम को पहले आपको धुलाई कर लेना है, उसके बाद काटना है। तो यहाँ मैंने धुलाई करने के बाद में आम के बहुत ही छोटे छोटे स्लाइस में या छोटे छोटे पीस में काट लिया है। ये देखिए हमारी कटिंग कितनी प्यारी लग रही है कटिंग, एकदम स्लाइस कटिंग। यहाँ मैंने दो से ढाई किलो जो आम थे हमारे, उनको मैंने काट लिया लंबा लंबा। अब मैं इनको धूप में सूखने के लिए डाल दूँगा। ये देखिए मैंने सुबह धूप में सूखने के लिए डाल दिए थे, तो सुबह मैं वीडियो नहीं बना पाया। अब मैं शाम टाइम देख रहा हूँ, ये बेचारे सूख के थोड़े से मुरझा गए हैं, लेकिन अभी इनके अंदर नमी है। इनको हम अगले तीन दिन तक ऐसे धूप में सुखाएंगे। तो ये हमारा पहला दिन था। ये देखिए ये हमारा दूसरा दिन है। इनको मैंने धूप में डाल के शाम को देखिए मैंने वीडियो बनाई इसकी फिर। और ये हमारा तीसरा दिन है धूप में सूखने के बाद में। ये देखिए एकदम सूख के ये हमारे पापड़ हो चुके हैं, बहुत ही क्रिस्पी हो चुके हैं, कड़क कट कट के से आवाज़ आती है वैसे हो चुके हैं। अब मैं इनको मिक्सी में डाल के पीस लेता हूँ। इसको आपको अच्छे से पीसना है, इससे फाइन पाउडर मैदा जैसा आपका पिस जाएगा उस टाइप का इसको पीस लेना है। इनको मैंने आसानी से पीस लिया है। ये देखिए ये तो हमारा मैदा जैसा फाइन पाउडर बन चुका है ये। ये देखिए अब मैं इनको स्टैंडर की सहायता से या आटा छन्नी जो भी होती है आपके पास में उससे छान लेता हूँ, जिससे जो छोटी मोटी गांठ होंगी, जो भी हल्का सा जो मोटा होगा वो हट जाएगा। तो यहाँ मैंने स्टैंडर की सहायता से छान लिया है। देखिए जो हल्का हल्का मोटापन था वो ऊपर रह चुका है, एकदम फाइन पाउडर हमारा नीचे आ चुका है।
इसको आप दाल में डाल सकते हैं, स्नैक्स में डाल सकते हैं, या कुछ चटनी बना रहे हैं उसमें आप डाल सकते हैं आमचूर का पाउडर। ये हमारा पाउडर बन के तैयार हो चुका है। अब मैं इसको एक डिब्बे में भर के रख लेता हूँ। ये देखिए, मैंने एक जार था हमारे पास प्लास्टिक का, आपका कोई भी जार होता है, कांच का या प्लास्टिक का, उसमें आप इसको भर के रख सकते हैं। ये आपका जल्दी से ख़राब नहीं होगा और आपको भी बाज़ार से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आसानी से अब घर पे आमचूर आमचूर पाउडर बना सकते हैं और बहुत ही आसान है। सो फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन घंटे जरूर दबाइए, जिससे आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you for watching.